सुप्रभात बच्चों, हम अपनी वसंत भाग तीन, कक्षा आठवीं हिंदी की पाठ्य पुस्तक में से पाठ पाँच पढ़ रहे थे, जिसका शीर्षक Chithiyon Ki Anuthi Duniya. इसमें हमने देखा था कि चिट्ठियाँ जो है उसकी बहुत अहमियत हुआ करती थी। इसने राजनीति, साहित्य, कला इत्यादि सभी क्षेत्रों में इसका बहुत महत्व था। मानव सभ्यता के विकास में भी चिट्ठियों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। चिट्ठियों को अलग-अलग भाषा में अलग-अलग नाम दिए गए हैं। आज हम आगे पढ़ेंगे। पिछली, यहाँ से पिछली शताब्दी में पत्र लेखन ने एक कला का रूप ले लिया। डाक व्यवस्था के सुधार के साथ पत्रों को सही दिशा देने के लिए विशेष प्रयास किए गए। पत्र संस्कृति विकसित करने के लिए स्कूली पाठ्यक्रमों में पत्र लेखन का विषय भी शामिल किया गया। अब पिछली शताब्दी में पत्र लेखन को ने एक कला का रूप ले लिया। उन्होंने डाक व्यवस्था के सुधार, उसको सुधारने के लिए पत्रों को स्कूली पाठ्यक्रमों में एक पत्र लेखन का विषय शामिल कर दिया कि बच्चों को ये कहा गया कि वो पत्र लिखने का प्रयास करें, जिसके कारण उन्होंने पत्र लेखन प्रतियोगिताएं भी करवाई। भारत ही नहीं, दुनिया के कई देशों में ये प्रयास चले और विश्व डाक संघ ने अपनी ओर से भी काफ़ी प्रयास किए। विश्व डाक संघ ने भी पत्र लेखन को बढ़ावा देने के लिए कई प्रयास किए। विश्व डाक संघ की ओर से 16 वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चों के लिए पत्र लेखन प्रतियोगिताएं आयोजित करने का सिलसिला सन 1972 से शुरू किया गया। सन 1972 से 16 वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए पत्र लेखन प्रतियोगिताएं करवाई गई। ये विश्व डाक संघ की ओर से शुरू हुआ। ये पत्र लिख रहे हैं बच्चे, ये स्कूल की छात्रा है जो कि पत्र लिख रही है। ये सही है कि खास तौर पर बड़े शहरों और महानगरों में संचार साधनों के तेज विकास तथा अन्य कारणों से पत्रों की आवाजाही प्रभावित हुई है, पर देहाती दुनिया आज भी चिट्ठियों से ही चल रही है। अब बड़े शहरों और महानगरों में संचार के साधनों के आ, जा, आ, आ जाने से, आवाजाही मतलब आने जाने से देह उस संच, पत्रों पर थोड़ा प्रभाव पड़ा, पर देहाती दुनिया जो वह आज भी चिट्ठियों पर ही चल रही है, उन्हें उसी का सहारा है। फैक्स, ईमेल, टेलीफोन तथा मोबाइल ने चिट्ठियों की तेज़ी को रोका है, पर व्यापारिक डाक की संख्या लगातार बढ़ रही है। फैक्स, ईमेल, टेलीफोन, मोबाइल इत्यादि के आ जाने से उन्होंने चिट्ठियों को, चिट्ठियों की जो तेज़ी थी, जो तेज़ी से चिट्ठियों का प्रचलन था, उसे रोका है। परंतु व्यापार जो है वो डाक की संख्या लगातार उसमें बढ़ी ही है। व्यापार जो है वो डाक के ज़रिए होते हैं। जहाँ तक पत्रों का सवाल है, अगर आप बारीकी से उसकी तह में जाएं, तह मतलब गहराई, तो आपको ऐसा कोई नहीं मिलेगा जिसने कभी किसी को पत्र ना लिखा या ना लिख लिखाया हो, या पत्रों का बेसब्री से जिसने इंतज़ार ना किया हो, बेसब्री बेचैनी से। जहाँ तक पत्रों का सवाल है तो अगर हम पीछे जाएं तो हमें कोई ऐसा नहीं मिलेगा जिसने कभी कोई पत्र खुद ना लिखा हो या लिखवाया ना हो, या पत्र का बेसब्री से, बड़ी बेचैनी से अपने किसी प्रियजन के पत्र का इंतज़ार ना किया हो। हमारे सैनिक तो पत्रों का जिस उत्सुकता से इंतज़ार करते हैं उसकी कोई मिसाल ही नहीं। मिसाल उदाहरण, हमारे सैनिक जो बॉर्डर पर जाकर हमारे देश की रक्षा करते हैं, वह पत्रों का बड़ी ही उत्सुकता से इंतज़ार करते हैं। जैसे कि आपने फिल्म में भी देखा होगा, बॉर्डर फिल्म में वो जब चिट्ठियाँ, डाकिया चिट्ठी लेके आता तो कहते संदेशे आते हैं, वो सारा सॉन्ग। उसमें भी बताया गया है कि सैनिकों को अपने पत्रों का कितना इंतज़ार होता है, अपने प्रियजनों के पत्रों के आने का। एक दौर था जब लोग पत्रों का महीनों इंतज़ार करते थे, पर अब वह बात नहीं। परिवहन साधनों के विकास ने दूरी बहुत घटा दी है। पहले लोगों के लिए संचार का इकलौता साधन चिट्ठी ही थी, पर आज और भी साधन विकसित हो चुके हैं। आज मोबाइल सुविधा आ जाने से, टेलीफोन सुविधा आ जाने से जो है वो डाक का प्रचलन कम हो गया है। परिवहन साधनों के विकास ने भी इसको कम कर दिया है। पहले लोगों के लिए संचार का इकलौता साधन जो था वो चिट्ठी ही हुआ करता था, लेकिन पहले जो है वो एक ही साधन था, चिट्ठी, जिसके कारण उनका प्रचलन बहुत बढ़ गया था, उसकी बहुत महत्व हुआ करता था चिट्ठियों का।
आज देश में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो अपने पुरखों की चिट्ठियों को सहेज और संजो कर विरासत के रूप में रखे हुए हों, या फिर बड़े बड़े लेखक, पत्रकारों, उद्यमी, कवि, प्रशासक, संन्यासी या किसान, इनकी पत्र रचनाएँ अपने आप में अनुसंधान का विषय है। अनुसंधान खोज। आज देश में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो अपने, जिसने अपने पुरखों की, पूर्वजों की चिट्ठियों को सहेज कर अपनी विरासत के रूप में रखा है। जैसे कि हमारे बड़े बड़े लेखक, पत्रकार, प्रशासक, संन्यासी या किसान, इनकी पत्र रचनाओं जो है, इन्हें संभाल कर रखा गया है। अगर आज जैसे संचार साधन होते तो पंडित नेहरू अपनी पुत्री इंदिरा गांधी को फ़ोन करते, पर तब पिता के पत्र पुत्री के नाम नहीं लिखे जाते। पंडित नेहरू ने जितने भी पत्र लिखे थे अपनी पुत्री इंदिरा गांधी को, उन्हें संभाल कर रखा गया है और उसको नाम दिया गया है पिता के पत्र पुत्री के नाम। लेखक का मानना है कि अगर उस समय भी ये फ़ोन की सुविधा होती तो ये जो पिता के पत्र पुत्री के नाम संभाल कर रखे गए हैं, वह आज नहीं होते। जो देश के करोड़ों लोगों को प्रेरणा देते हैं। पत्रों को तो आप सहेज कर रख लेते हैं, पर एसएमएस संदेशों को आप जल्दी ही भूल जाते हैं। बिल्कुल सही कहा लेखक ने कि पत्रों को तो हम सहेज कर रख लेते हैं, लेकिन एसएमएस संदेशों को हम बहुत जल्दी भूल जाते हैं। कितने संदेशों को आप सहेज कर रख सकते हैं? तमाम महान हस्तियों की तो सबसे बड़ी यादगार या धरोहर उनके द्वारा लिखे गए पत्र ही हैं। धरोहर मतलब अमानत। जो बड़ी बड़ी हस्तियाँ हैं, उनकी जो पत्र हैं, उन्हें अमानत की तरह संभाल कर रखा गया है। आज के लिए इतना ही। इसे ध्यान से पढ़ें और बीच में से प्रश्नों के उत्तर निकालने की कोशिश करें। धन्यवाद बेटा। बाकी अगले पार्ट में।